आइए अनबॉक्सिंग देख लेते हैं AHUJA के AWM 630VG का। इसके MRP को 4635 रुपये दी गई है। ये पुराना पीस था मेरे पास, तो मैंने सोचा इसको टेस्ट कर लिया जाए। ये इसका एडाप्टर है जो साथ में मिलता है, और AHUJA की ब्रांडिंग दी गई है, और पीछे जैक पिन लगाने का दिया है और अडाप्टर लगाने का दिया है, और सामने से कुछ ऐसा है, वॉल्यूम कंट्रोल वगैरह सब दिया है, और लिखा है AWM 630VG। और ये है हमारा मेन MIC, इधर लाइट भी जलती है जो रेड कलर का दिया हुआ है, और इसको आप कहीं भी कैसे भी मोड़ सकते हैं। फोम भी दिया हुआ है साथ में, ये देखिए ऐसे ऐसे मोड़ सकते हैं इसको जैसा भी चाहें। एक नीचे से भी मोड़ने का दिया है, एक ऊपर से मोड़ने का दिया है, और बीच वाले से नहीं मुड़ता है बस ये, बाकी नीचे और ऊपर से आप जैसा भी इसको मूव करना चाहें मूव कर सकते हैं। और ये है इसका बैटरी कंपार्टमेंट, और यहाँ से आप वायर भी लगा सकते हैं, वायर वाला MIC जो है, लेकिन उसके लिए भी बैटरी लगानी ज़रूरी है। और ये बैटरी मैं फटाफट से लगा देता हूँ, इसमें दो बैटरी लगेगी, नॉर्मली हर जगह मिल जाती है, और ड्यूरासेल के लीजिएगा ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इधर ऑन ऑफ का बटन दिया है, और ये देखिए मैं अडाप्टर लगा देता हूँ इसमें। और ये इस अडाप्टर में ऐसा सिस्टम है, देखिए ऑन करेंगे, ग्रीन जला मतलब इधर से ऑन है, इसको फिर से दबाता हूँ तो ये रेड हो जाएगा, ऑफ, ग्रीन मतलब ऑन, ऑफ, और ये ऑन। ऐसे करके आप समझ सकते हैं कि ये कनेक्टेड है या नहीं है। और ये फटाफट से जैक टू जैक लगा लेता हूँ, एक यहाँ लगेगा और एक एम्पलीफायर के MIC में लग जाएगा, चाहे किसी में भी लगाइए। इसमें देखिएगा ये लाइट जलती है, जलती है बुझती है, दिख रहा है कि नहीं पता नहीं कैमरा में, देखिए अब दिखेगा। फटाफट से इसको चेक भी कर लेते हैं, तो शुरू करते हैं।
हेलो हेलो, तो अभी हम लोग टेस्ट कर रहे हैं AHUJA के AWM 630VG का। हेलो हेलो, ये पूरी तरह से कॉर्डलेस है। हेलो हेलो, और इसको वायर वाले के ज़रिए भी चलाया जा सकता है। हेलो हेलो, बढ़िया MIC है ये, और रेंज भी अच्छी है। UHF जितनी तो नहीं होगी, मगर एक हॉल में आराम से कोई दिक्कत नहीं होगा। और मैंने अभी कोई भी वायर कनेक्ट नहीं किया है इसमें। हेलो हेलो, और बढ़िया है, कहीं से भी मुड़ जाता है। हेलो हेलो हेलो, और इधर लाइट जलती है, जो ऐसे करके मैंने आपको दिखाया। हेलो हेलो, कोई भी छोटे मोटे फंक्शंस के लिए, स्कूल के लिए बहुत अच्छा है ये। हेलो हेलो, और कॉर्डलेस है तो आप इसको कहीं भी ले जा सकते हैं, और इसको वायर वाले भी बना सकते हैं, उसका भी अपन टेस्ट करेंगे। और लेकिन एक बात याद रखना है आपको कि जब भी इसको वायर वाला भी बनाएंगे तो भी आपको इसमें बैटरी लगाना ही पड़ेगा, मतलब बैटरी तो कंपलसरी है ही, क्योंकि ये कंडेंसर MIC है। हेलो हेलो, बढ़िया है और लुक भी बहुत ही अच्छा है। और ये रेड कलर का जलता है।
फटाफट से लीड कनेक्ट कर देते हैं। और ये XLR to Jack lead लगा रहा हूँ मैं, जो नॉर्मली आपके पास भी होगा अगर आप MIC यूज़ करते होंगे तो। बस MIC में लगाना है और इसको भी टेस्ट कर लेते हैं।
हेलो हेलो, तो अभी हमने वायर वाला लगा लिया है और उसमें भी आवाज़ लगभग ऐसी है, सेम है। देखिए मैं कितनी दूर से बात कर रहा हूँ। हेलो हेलो, ये और भी दूर तक खींचेगा। मैं अगर वॉल्यूम बढ़ाऊंगा तो स्पीकर मेरे पास है, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। मतलब ये बहुत रेंज है इसका, बहुत दूर तक का ऑडियो कैच कर सकता है। ग्रुप परफॉर्मेंस वगैरह में भी अगर पीछे लगा दें तो खींच सकता है। मतलब कंडेंसर MIC है तो खींचने की ताकत तो बहुत है। हेलो हेलो, और स्पेशली स्पीच हो गया, भजन हो गया, जहाँ महाराज बोलते हैं वहाँ एक तो लगा दीजिए, बस काफ़ी रहता है ये। इसका आवाज़ बहुत अच्छा है। महाराज इधर होंगे इधर होंगे तो भी पूरा आवाज़ कैच करेगा। ये वायर लगा के टेस्ट कर रहे हैं अभी, आवाज़ वैसी ही है सेम। और ये फीचर इसको 2 in 1 बना देता है। अगर आपका कभी रिसीवर घूम गया तो आप कम से कम आपके पास MIC है तो ये आपको वायर वाला के ज़रिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन कॉर्डलेस है तो ज़्यादा बेहतर है कि आप वो यूज़ कीजिए, क्योंकि वायर के फिर फंसने उसने का झंझट रहता है। और बढ़िया है।
बोलो।
हेलो हेलो हेलो, आ रहा क्या? हेलो हेलो
बस आ जाओ ना।
हेलो हेलो, आ रहा ना तगड़ा? तो फिर जल्दी परचेस कर लो। आ गया ना?
ठीक है ठीक है।
उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। आज के वीडियो के लिए इतना ही, बाय, फिर मिलेंगे दोस्तों।